वेरी गुड इवनिंग क्लास, जय हिंद जी, क्या हाल चाल? उम्मीद करता हूँ सब लोग बहुत बढ़िया और बहुत ज़बरदस्त हो गए। एक बार जल्दी से बता दीजिए हमारी आवाज़ एकदम बुलंद तरीके से आप लोगों तक पहुँच रही है नहीं पहुँच रही? एक बार फटाफट से ऑडियो वीडियो क्लियर, क्या हम लोग लाइव हैं? और I think हम लोग लाइव आ चुके हैं। एक बार जल्दी से मैसेज करिए कि भैया आवाज़ एकदम ठीक ठाक है, आपको अच्छे से सुनाई दे रही है, जल्दी से एक बार बताइएगा। आज STATIC GK की हम लोग सीरीज शुरू कर रहे हैं यूट्यूब पर। आज इंट्रो क्लास है, ठीक है। आज से डेली हम लोग रात को नौ बजे मिला करेंगे और STATIC GK की क्लास किया करेंगे, ठीक है। एक बार जल्दी से बता दीजिए। ओके कुमार आवाज़ आ रही है, गोल्डन का आवाज़ आ रही है, आ गई सर, मस्त है एकदम बढ़िया, ठीक है। एक बार सारे बच्चे इस सेशन को शेयर कर दो फटाफट से। चलिए बढ़िया, एकदम बढ़िया बढ़िया बढ़िया। गुड इवनिंग जी, ज्योति जी हेलो, लाइव हैं? ओके हम लोग लाइव आ चुके हैं। Yes sir, okay okay okay, ठीक है, आ जाओ भाई साथ लाइव, ठीक है। तो पहली चीज़ जो बहुत सारे बच्चे आज मैं टेलीग्राम पे भी देख रहा था, बहुत सारे बच्चे जो हैं हमारी काफ़ी एकदम प्रशंसक बन चुके हैं, बहुत प्यार करते हैं। देखो हमेशा अच्छे और बुरे दोनों तरह के लोग हमको देखने को मिलते हैं और मैं किसी को बुराई नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। जैसे बहुत सारे बच्चे कहते हैं उड़ान बैच से बहुत सारे इंडिविजुअल मैसेज मेरे पास आते हैं कि अच्छा रिस्पॉन्स रहा, अच्छा तरह पेपर कर पाए, लेकिन कुछ कहते हैं कि भैया नहीं है। तो मैं हमेशा ये कहता हूँ कि आप किसी बच्चे की बात मानने से पहले पेपर देखें, शायद आपको ज़्यादा क्लैरिटी हो। मैं कहता हूँ जिन बच्चों की शिफ्ट में एग्जाम से मतलब उड़ान बैच से क्वेश्चन नहीं है तो उनको ये कह रहा हूँ यार मैं पेपर थोड़ी बना रहा हूँ, मेरा पर्सपेक्टिव होता है प्रीवियस ईयर सभी क्वेश्चन को कंपाइल करके बेस्ट क्वेश्चन आप लोगों तक देना, वो काम मेरा होता है और वो काम मैं बखूबी करता हूँ, ठीक है। अब पेपर में आना ना आना वो किसी के हाथ में नहीं है, वो कुछ भी आ सकता है, लेकिन जब मैं पेपर देख रहा हूँ तो बहुत सारे क्वेश्चन हमारी क्लासेस से हैं, ठीक है। चलो पहली बार ले रहा हूँ क्लास, बहुत बढ़िया, ठीक है। सर बहुत कम मार्क्स हैं, ठीक है सर प्लीज़ पूरा STATIC GK यूट्यूब पर कराओ। भाई देखो अब मैं कोशिश करूँगा, मैं बहुत ज़्यादा लंबी क्लास ही नहीं, लेकिन फिर भी डेली बेसिस पर हम लोग क्लास करें, और ये STATIC GK की क्लास वन है तो मैं कोशिश करूँगा कि डेली मैं आप लोगों को क्लास लूँ, चाहे मैं किसी तरीके से लूँ, आधा घंटा, एक घंटा, चालीस मिनट, डेढ़ घंटा, पर मैं क्लास डेली लूँ। तो आज क्लास वन है तो इसी तरीके से हम लोग क्लास करेंगे। सैटरडे संडे को we will take special sessions, but पांचों दिन हम लोग क्लास करेंगे, ठीक है। ये कोशिश हमारी बनी रहेगी, ठीक है। हाय सर, मेरा C G L में सिक्सटी टू मार्क्स बने हैं, जीके में हर बार आठ से नौ आते थे, इस बार चौबीस आए हैं। It's big deal for me sir, आपकी क्लासेस का रिजल्ट है, thank you जी। बिल्कुल जी, धन्यवाद। बहुत सारे बच्चे अच्छा रिजल्ट भी बताते हैं और कुछ लोग बुरा भी बताते हैं, तो दोनों को मोस्ट welcome है। मेरी तरफ से कोशिश रहती है कि मैं अपना हंड्रेड परसेंट दूँ, बाकी वो डिपेंड करता है यार पेपर कैसा आ रहा है। लेकिन मैं अपने पढ़ाने में कोई कमी नहीं छोड़ना चाहता, चाहे मैं यूट्यूब पर हूँ चाहे मैं पेड बैच में हूँ, दोनों बैच में पूरी जान लगा के पढ़ाता हूँ, ठीक है। चलिए अब फटाफट से शुरुआत करते हैं।
ठीक है सर, मेंस वाले बैच के नोट्स नहीं आए। यार मेंस वाले बैच के नोट्स वैसे मैं बहुत ज़्यादा बार ये बात बता चुका हूँ कि वो नोट्स जो हैं आप लोग मिल चुके हैं, पता नहीं आप लोग बात सुन क्यों नहीं रहे, वो नोट्स मिल चुके हैं। बाकी एक दिन मैं तसल्ली से नोट्स सारे शेयर कर दूंगा आप लोगों को, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं आज के ज़बरदस्त से सेशन की, और पहला सवाल से हम लोग शुरुआत करते हैं। ये रहा पहला क्वेश्चन। क्वेश्चन आप लोगों के सामने, फटाफट से आंसर लगाइए, करेक्ट आंसर क्या रहेगा, और ताबड़तोड़ आंसर आना चाहिए। क्वेश्चन क्या कहता है, in which of the following year was Project Elephant launch by the government of India. Correct answer दीजिएगा। प्रोजेक्ट एलिफेंट के बारे में पहला सवाल पूछा गया है। 1982, 1972, 1962 और 1992। सर जब ये सवाल हमारे सामने आया तो एकदम हर बच्चा जो है इस क्वेश्चन को बहुत अच्छे से कर पा रहा है और वो आंसर लगा रहा है। सर 1992 जो है एकदम से करेक्ट होगा। अब मान लो क्लास के अंदर में ये सवाल कर लें, लेकिन पेपर के अंदर वो सवाल ये पूछ रहा है कि अप्रैल 1992 होगा, फरवरी 1992 होगा, या मार्च 1992 होगा, या इनमें से कोई नहीं होगा, तो मेरा आंसर क्या होगा? सर सवाल वही है, पूछने का तरीका एक और इन्वेंट कर दिया कि एलिफेंट का प्रोजेक्ट लगाया गया था, प्रोजेक्ट एलिफेंट, इनमें से कब, तो आंसर क्या होगा सर? फरवरी 1992 होगा। ये दूसरा सवाल। तीसरा सवाल क्या आ सकता है सर? क्वेश्चन आया प्रोजेक्ट टाइगर कब आया, प्रोजेक्ट टाइगर, तो मेरा आंसर क्या होगा? कमेंट सेक्शन रुकना नहीं चाहिए, ताबड़तोड़ आंसर आना चाहिए। प्रोजेक्ट टाइगर, तो आंसर क्या होगा भैया? 1973 जो है आपको करेक्ट आंसर लगाना है, ठीक है, बिल्कुल करेक्ट होगा। उसके बाद प्रोजेक्ट वाइल्ड लाइफ या वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट भी बोल सकते हैं, प्रोजेक्ट वाइल्ड लाइफ या वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट बात एक ही है, ठीक है। ये कब आया? ये सवाल दूसरा हो सकता है 1972, एक ये भी तो सवाल बन सकता है, ठीक है। फिर आ सकता है environment protection act, environment protection act, तो आंसर होगा 1986। तो ये दो चार क्वेश्चन है जो आप लोगों से अलग अलग तरीके से पूछ सकता है, हम सारे क्वेश्चन तैयार करके रखेंगे, ठीक है। कोई भी सवाल आए हम लोगों को तैयार रहना है कि इनमें से कुछ भी पूछे तो आंसर आना चाहिए। अगला सवाल है, which of the following is religious community in India primarily celebrate the Pateti festival. क्या आंसर लगाऊं सर? देखने से ही काफी जोरदार लग रहा है। हिंदू है, मुस्लिम है, सिख और पारसी है। करेक्ट आंसर क्या लगाऊं? जल्दी से दाओ करेक्ट आंसर। भैया इसका करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कमेंट सेक्शन में फटाफट से आंसर आना चाहिए, ठीक है। फिफ्थ शीट सेकंड क्वेश्चन मैं आऊंगा सर, सारे क्वेश्चन सीजीएल के जो भी क्वेश्चन आए हैं मैं एक या दो दिन के अंदर सारे की सारी शिफ्ट डिस्कस करने वाला हूं कि क्या क्या सवाल आए हैं। थोड़ा सा वेट करिएगा बस, आंसर लगाओ जल्दी से। करेक्ट आंसर पूछा गया है, रिलीजियस कम्युनिटी है भारत के अंदर जो प्राइमरी सेलिब्रेट करते हैं पटेटी, तो भाई करेक्ट आंसर क्या रहेगा भैया? पारसी ही रहेगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? पारसी रहेगा। सिख आ रहा है, पारसी आ रहा है, करेक्ट आंसर पारसी लगाना है। दूसरा इसी तरीके के सवाल कि पारसी का एक फेस्टिवल हम लोगों ने बहुत बार पढ़ा हुआ है, नवरोज फेस्टिवल। कौन सा फेस्टिवल है? नवरोज फेस्टिवल। अब क्वेश्चन है ये नवरोज फेस्टिवल, तो आंसर भैया ये भी पारसी त्योहार है। और पारसी का क्या है? न्यू ईयर है। किस महीने मनाया जाता है? मार्च के महीने मनाया जाता है। कौन सी तारीख को? सर 21 तारीख को।
ठीक है, इस तरीके का सवाल भी आ सकता है। किसने चालू किया था? बलबन ने चालू किया था। बलबन का रियल नेम क्या है? बलबन का रियल नेम है उलुग खान। ठीक है, उलुग खान। अब इन भाई साहब के बारे में थोड़ा सा ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी लगाने वाला, ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी यही है। सजदा, सजदा और पाएबोस लगाने वाला यही आदमी है। थोड़ा सा याद कर लेंगे तो इजी रहेगा। ये कहता है मैं कौन हूं? मैं भगवान की परछाई हूं। ठीक है, ये भी इंसान बोलता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन आ गया है, कुमार गंधर्वा एक रिनाउंड वोकलिस्ट है, is known for which of the following genre of genre of music. भैया इनमें से किस म्यूजिक से जो है कुमार भाई साहब जो है संबंध रखते हैं? आर्ट एंड कल्चर जितना हो सकेगा उतना रगड़ के मैं करवाऊंगा, जितना हो सकेगा पेपर प्रीवियस ईयर आगे पीछे दाएं बाएं सब जगह से देखा जाएगा। आर्ट एंड कल्चर को तसल्ली से देखेंगे। आंसर लगाइएगा सर जल्दी से। Navroz by Balban, Sajda Paibos by Balban, very good. Answer लगाइए, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कुमार गंधर्वा। ठीक है, फोक म्यूजिक है, कार्नेटिक, कार्नेटिक लड़ाई झगड़े वाला है यार। ठीक है, हिंदुस्तानी क्लासिकल, तो करेक्ट आंसर क्या लगाएंगे? हिंदुस्तानी क्लासिकल। ठीक है, याद रख लोगे आंसर। देखो इस तरह का क्वेश्चन एग्जाम में खूब सारे आ रहे हैं, नाम दिया जाएगा। जैसे पेपर में इस बार पूछा गया था कि भरतनाट्यम को इज्जत दिलवाने वाले व्यक्ति का नाम क्या है, मतलब रिनाउंड है, भरतनाट्यम को पुश करने वाला। तो रुक्मणी के बारे में मैंने क्लास के अंदर बताया था और वही सीजीएल के अंदर क्वेश्चन आया था। दूसरा मैंने ई कृष्ण के बारे में बता रखा था, वो क्वेश्चन नहीं आया था, लेकिन दूसरा सवाल आ चुका था। ठीक है भाई, अगला सवाल देखें, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। देखो ये चेहरा देख लो। अगला सवाल क्वेश्चन है, who among the following was the founder of Shunga dynasty? Shunga dynasty का फाउंडर कौन है? पहला क्वेश्चन। दूसरा, who establish his kingdom by killing the last Mauryan empire? अब देखो दो सवाल यहां से बने, शुंगा डायनेस्टी का फाउंडर कौन, एक सवाल, उसने ही किलिंग किया है लास्ट मौर्यन एम्पायर को, तो क्वेश्चन ये आ सकता है लास्ट मौर्यन एम्पायर कौन है, और अगला सवाल शुंगा डायनेस्टी का फाउंडर कौन है। आंसर लगाओ। ठीक है जी, बिल्कुल आसान सवाल है। ठीक है, जल्दी से क्वेश्चन देखो। तो अगर इस क्वेश्चन को मैं तसल्ली से देखता हूं तो मैं ये कहता हूं यार पुष्यभूति कुछ व्यक्ति का नाम है, नहीं पुष्यमित्रा व्यक्ति का नाम है, शुंगा डायनेस्टी का फाउंडर है। ठीक भाई, तो इसने किसको मारा था लास्ट मौर्यन एम्पायर? चलो जल्दी से आंसर लगाओ। बिल्कुल सर करेक्ट आंसर पुष्यमित्रा, पहला आंसर आ गया, फाउंडर हो गया। दूसरा बृहद्रथ को मारने वाला है जो लास्ट मौर्यन एम्पायर था, बृहद्रथ को मारा था। अब ये अग्निमित्रा जो है मुझे हीरो नजर आता है एक किताब के अंदर जो कालिदास ने लिखी थी। एक किताब जो है कालिदास ने लिखी थी और इसके अंदर अग्निमित्रा हीरो नजर आता है। कौन सी किताब है?
ठीक है, कल से मेंस बैच में आऊँगा, मोस्ट वेलकम सर। देखो मेंस बैच की अगर एडमिशन लेना है तो आज जो है लास्ट डेट है, क्योंकि उसका प्राइस फिर बढ़ जाएँगे। अगर किसी बच्चे को एनरोल करना है तो आप एनरोल कर सकते हैं। ठीक है, कालिदास कौन सा होगा भाई? मालविका अग्निमित्रा, मालविका अग्निमित्रा। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन देखो। नेक्स्ट सवाल है, which of the following is the green algae. इनमें से कौन सा ग्रीन एल्गी है? देखो ग्रीन का मतलब मुझे क्वेश्चन नहीं भी आएगा तो भी मैं इसका आंसर सही सही तरीके से लगा दूँगा। देखो पहले तो आर से आर, तो ये है रेड एल्गी, ये हो गया। ठीक है, तो ये वाला तो ऑप्शन नहीं होगा। उसके बाद मेरे पास बचा लीवर वोश तो नहीं होगा ये वाला, बस इन दोनों में डिसाइड करना है। ग्रीन का मतलब क्लोरो, तो आंसर ये हो गया। और फाइको फाइकी अगर मेरे से पूछा जा रहा है तो मैं आंसर क्या लगाऊँगा? ब्राउन एल्गी, ब्राउन एल्गी, ये याद रख लेना। ठीक है, करेक्ट आंसर ये रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं, in which year was the 86th constitution amendment adding eleventh fundamental duty. ठीक है, अब देखो फंडामेंटल ड्यूटी से क्या क्या सवाल पूछे गए हैं। फंडामेंटल ड्यूटीज किस कमेटी ने रिकमेंड की है, तो आंसर होगा स्वर्ण सिंह कमेटी। पहली चीज तो है। सर किस अमेंडमेंट के थ्रू ऐड किया गया है? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976। तीसरा पॉइंट, अगर इसी के बारे में बात करें तो आठ रिकमेंडेड थी, ओरिजिनली दस थी, आज प्रेजेंट टाइम में ग्यारह है, ये भी हमको समझ में आई। ठीक है, दूसरा अगर क्वेश्चन ये आता है कि फंडामेंटल ड्यूटी से कौन कौन सी कमेटी रिलेट करती है, तो एक तो स्वर्ण सिंह होगी और दूसरी है वर्मा कमेटी, ये आप याद रख लीजिएगा। वर्मा कमेटी 1999 जो है रिलेटेड विद फंडामेंटल राइट्स। पूछा गया है कि 86 अमेंडमेंट 2002 के अंदर जहाँ पर बात की गई है 6 से 14 साल के बच्चों को मैंडेटरी एजुकेशन देना कंपलसरी है, और सेम बात किसमें जोड़ी गई है सर? फंडामेंटल राइट्स में भी जोड़ी गई है, आर्टिकल नंबर 21 ए का इस्तेमाल करके, आर्टिकल नंबर 21 ए का इस्तेमाल करके। ठीक है जी, क्लियर है यहाँ तक? आगे चला जाए, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन आ गया, which of the following written by Bankim Chandra Chatterjee के द्वारा लिखी गई है। एक बार इस क्वेश्चन का आंसर को, बहुत प्यारा सवाल है, एक एक करके पी से पी मिला दो, पहले क्वेश्चन को उड़ा दो, पी से पी मिला दो, तो पी से पी मिलाया तो ये हो गया प्रेमचंद, तो इसको काट दूँ, बचे मेरे पास तीन। चोकर बली है, मेला अंचल है और दुर्गेश नंदिनी है। करेक्ट आंसर क्या लगाऊँ? ठीक है, एक एक करके सारे बच्चे आंसर लगाओ। चोकर बली, मेलेला और दुर्गेश नंदिनी। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। आर्टिकल नंबर इक्कीस है भास्कर सही आंसर लगाते चलो। चलिए चोकर बली, भाई पेपर में सवाल ये आया, आंसर क्या आएगा? रविंद्रनाथ टैगोर।
तो ये भी नहीं। इन दोनों के अंदर करेक्ट आंसर बिल्कुल यही है, ठीक है। जितना एग्जाम में पूछा जाए उतना तो हम लोग बता ही देंगे। पी नाथ रेणु जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो मैं ये कह रहा हूं जब भी कोई हम क्वेश्चन देखेंगे उसके आस पड़ोस की चीजें ज्यादा देखनी है, क्योंकि वहीं से ज्यादा क्वेश्चन आने की संभावना रहेगी, ठीक है। अगली बात सर, अगर पूछेंगे बंकिम भाई साहब कब, तो क्वेश्चन है बंगाली भाषा। जैसे इस बार जो पूछा गया था, आई थिंक कोई एक बुक का नाम पूछा गया था और पूछा गया था किस भाषा में लिखी, ऐसे कोई सवाल आया था, कब लिखी गई थी, 1865 में। अगला सवाल देखते हैं, नेक्स्ट सवाल है, ecology first described as a separate field of knowledge in dash by the German zoologist Ernst Haeckel. अब ये वाला सवाल इस बार के पेपर में आया था, स्टेनो के पेपर में, लेकिन यही सवाल अगर तुम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठाओगे तो उल्टा करके पूछा हुआ है, यानी ये वाले ऑप्शन यहां है और ये वाला ऑप्शन यहां है, तो ये दिया गया था, लेकिन पिछली बार ऑप्शन में ये पूछा गया था, ठीक है, मतलब ये ऑप्शन क्वेश्चन देके ये पूछा गया था, उल्टा पूछा गया था। तो सीजीएल जनरली क्वेश्चन को बस घुमा रहा है, नया कुछ नहीं कर रहा है, क्वेश्चन को घुमा रहा है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखा जाए, यहां तक याद रखोगे, 1866 क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा, ठीक है। इस बुक का नाम भी कोई है, जर्ने मॉर्फोलॉजी डी ऑर्गेनिज, ऐसा कोई नाम है जो इस बुक के अंदर लिखा गया है। अगला सवाल देखा जाए, नेक्स्ट सवाल, what was the percentage of India urban population in 2011 के सेंसस के हिसाब से? सर क्या मैंने ये सवाल तुम लोग करवा रखा है कि पहला सेंसस कब हुआ है? ये सवाल मैंने तुम्हें करवाया, हाँ या ना? क्या मैंने तुम्हें ये सवाल करवाया है कि मुस्लिम लीग कहां पर बनी? क्या मैंने आप लोगों को सवाल किया हुआ है ये? तीसरा, क्या मैंने आपको कराया हुआ है कि डॉकयार्ड क्या है? ठीक है, क्या ये सवाल मैंने आपको करवा रखे हैं? अगर आप देखोगे तो सीजीएल की पहली शिफ्ट के अंदर ये सारे क्वेश्चन दिए हुए हैं, ठीक है, सीजीएल की पहली शिफ्ट के अंदर ये सारे सवाल दिए गए हैं, ठीक है। तो इन क्वेश्चन को भी थोड़ा आप लोग देख के चलें, आराम से आप लोग कर भी सकते हैं सवाल, ठीक है भाई। क्वेश्चन को देखना जरूरी है, बिना देखें तो कोई बात बनेगी भी नहीं। चलो यहाँ पे करेक्ट आंसर लगाओ एक बार, करेक्ट आंसर 31.16 जो है इसका करेक्ट आंसर रहेगा। मैं आपको ना एक बार सीजीएल का आपको क्वेश्चन दिखाना चाह रहा हूँ कि सीजीएल के क्वेश्चन का क्या मजा आ रहा है। एक मिनट दो जरा, ठीक है, इतना एक बार आप सवाल पढ़ो। अगला सवाल पढ़िएगा। क्वेश्चन है, मेगास्थनीज एक ग्रीक हिस्टोरियन है, डिप्लोमेट है, केम टू इंडिया एक एम्बेसडर के रूप में, सेलुकस निकेटर ने भेजा था इसको। In which of the following Mauryan empire court did he came? किसके टाइम पे आया था? चलो अब लगाओ आंसर, किसके टाइम पे आया था, बस इतना ही तो बताना है। हम्म। चलो जी लगाओ एक बार सारे बच्चे आंसर।
हम्म, हम्म, हम्म। चलो करेक्ट आंसर, करेक्ट आंसर, बढ़िया। करेक्ट आंसर क्या आ रहा है? बी आ रहा है, चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पे। अच्छा, इनके द्वारा लिखी गई किताब हमको पता है कौन सी है? इंडिका है। कौन सी किताब है? इंडिका। अच्छा, इन भाई साहब ने ना थोड़ा सा गलत बता दिया। ये कह रहे थे भारत के अंदर ना कोई चोरी नहीं होती है, कोई दारू नहीं पीता है, अगर दारू भी पीता है तो कोई सेक्रीफाइस में पीता है, बाकी यहाँ पर कभी भूखमरी नहीं देखी गई, लड़ाई झगड़ा भी होता है तो भी खेतों से दूर जाके करते हैं, कभी खेत खराब ना हो जाए, ऐसी बात है। अच्छा, ये मैं आपको थोड़े से क्वेश्चन दिखा रहा हूँ जो इस बार के सीजीएल के पेपर के अंदर आए हुए थे। एक बार जरा सा आप देखना, क्या हमने इन क्वेश्चन को देखा हुआ है कभी? सर क्वेश्चन है विजयनगर एम्पायर का किंगडम पूछा गया। एक सवाल ये है, ये पहली शिफ्ट के कुछ सवाल मैं देख रहा हूं सिर्फ, ठीक है। दूसरा भैया मिट्टी का कटाव है हवा पानी से, हवा पानी इन सबसे मिट्टी का कटाव है, ठीक है। तीसरा सवाल, ठीक है, खालसा पंथ का कोई सवाल है? खालसा पंथ का सवाल है भैया किस दिन त्योहार को सेलिब्रेट करते हैं, ऐसा वाला। चौथा, back stick related with which sport. पांचवा सवाल है यूनिट ऑफ जाउल। छठा सवाल है वायुदूत एयरलाइन कब बनी है, ठीक है। सातवें नंबर पर आता है जाइलम टिश्यू क्या करती है, किसका ट्रांसपोर्ट करती है। आठवां सवाल, नॉन वायलेंस डे कब मनाया जाता है? नॉन वायलेंस डे कब मनाया जाता है? नाइन्थ क्वेश्चन, ठीक है। क्विक लाइम का केमिकल नेम क्या है? टेंथ क्वेश्चन, ठीक है। हड़प्पन साइट इनमें से किस लोकेशन पे नहीं है? ये जितने भी सवाल हैं ये सिर्फ मैं एक ही शिफ्ट से पूछ रहा हूं और करंट अफेयर इसमें से नहीं पूछ रहा हूं। ये सारे सवाल, क्या हमने विजयनगर एम्पायर का फाउंडर, किंगडम, 1336 डेट हमने याद की है? ये वाला पॉइंट संगम लिटरेचर ये हमने नहीं किया हुआ। सर सॉइल इरोजन क्या हम लोगों ने इसको नहीं देखा हुआ क्वेश्चन को, ठीक है। खालसा पंथ, इवन मैंने खालसा पंथ का फाउंडर ईयर भी करवा रखा है, ठीक है, बैसाखी वाले दिन।
बैसाखी, बैक स्टिक हॉकी वाला, ये क्वेश्चन मैंने खुद आप लोगों को यूट्यूब के सेशन में करवा रखा है, ठीक है। यूनिट ऑफ जाउल बहुत बार करवा रखा है। वायुदूत एयरलाइंस, ये हमने I think YouTube वाले सेशन में भी कर रखा है ये चीजें, ठीक है। जाइलम फॉइलम वाला कितनी बार किया हुआ है। नॉन वायलेंस डे भैया हमने रटे हुए हैं ये क्वेश्चन इतनी बार। क्विक लाइम सी ए ओ ना जाने कितनी बार। हड़प्पा की एक एक साइट हम लोगों ने की हुई है, उड़ान बैच में तो भर भर के की हुई है। तो जब बच्चा मुझे ऐसे कहता है कि सर आपके बैच से पढ़ने के बाद कोई क्वेश्चन नहीं आता, तो मैं ये कहता हूं सर मैंने तो बिल्कुल उन आसान क्वेश्चन पे किया है जो डायरेक्ट क्लास के अंदर, और इनडायरेक्ट तो मैं कोई क्वेश्चन देख ही नहीं रहा हूं। जैसे क्वेश्चन कैमल वाला पूछा गया, किस स्टेट का, राजस्थान का है, ठीक है। कोई करंट अफेयर मैं नहीं उठा रहा हूँ, जो भी करंट अफेयर पूछा गया कोई नहीं उठाया, सेंसस का कोई क्वेश्चन नहीं उठाया, सिर्फ ये बहुत सिंपल क्वेश्चन उठाए हैं, दस क्वेश्चन जो हमने डायरेक्ट क्लास के अंदर किए हुए हैं। तो इन क्वेश्चन से सर मैं बीस नंबर तो ला सकता हूं ना, ठीक है। करंट अफेयर और इधर हाथ पैर मार के मैं पच्चीस तीस के बीच में नहीं ला सकता। और सिर्फ ये तो उनके बारे में जो सिर्फ मैंने हल्के फुल्के क्लासेस करवा रखी हैं, अगर तसल्ली से क्लास देखिए तो बहुत सारी चीजें हम लोग कर लेंगे, ठीक है। हाँ अब भाई देखो ये तो है कि कुछ शिफ्टें बहुत तहलका आती हैं, मैंने सिर्फ पहली शिफ्ट उठाई है जो पहले दिन आई हुई थी, उसके बाद हर शिफ्ट मुश्किल आसान आती रहती है, मैं मानता हूँ। और ये भी मानता हूँ कि बहुत सारी चीज़ें जो है क्लास नोट्स में से नहीं आती, कभी कभार शिफ्ट ऐसी होती है कि क्वेश्चन नहीं फंसते, लेकिन एक शिफ्ट या दो शिफ्ट को लेकर पूरा जर्नलाइज करना कि नहीं आता, तो थोड़ा सा मुझे लगता है यार एफर्ट हम लोग पूरा दबा के करते हैं, तो हमको देखना चाहिए, है ना, ठीक है। बाकी कोशिश ये रहेगी मैं सीजीएल के सारे के सारे क्वेश्चन करवाऊं, ताकि अगर CHSL या किसी भी शिफ्ट के अंदर कोई भी क्वेश्चन वहां से मुझे मिल जाए तो मजा आ जाए। मैं सारी शिफ्ट कराऊं, चालीस की चालीस शिफ्ट जो है मैं सीजीएल की आपको एक या दो दिन के अंदर सारी की सारी करवा दूंगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। Which of the following inland riverine port, ये इस बार की सीजीएल में आया था, ये स्टेनो में भी आया हुआ है, ठीक है। रिवराइन पोर्ट पूछा गया, कलकत्ता याद नहीं रहेगा, ठीक है, कलकत्ता करेक्ट आंसर रहेगा, इसमें तो मुझे कुछ सोचना ही नहीं है, कलकत्ता एकदम करेक्ट है, सही है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा, कलकत्ता रहेगा। क्लियर, इतना याद रख लोगे। कलकत्ता, कलकत्ता को ही कई बार हम लोग ट्विन डॉकयार्ड भी बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं, ट्विन डॉक यार्ड। भैया दो बंदरगाह के मिलकर बना, कलकत्ता और हल्दिया, तो इन दोनों का मिश्रण है। तो ऐसे भी कई बार पूछते हैं भैया किस नदी पर है, तो भी याद रख लेना भैया हुगली नदी को कवर करता है, हुगली रिवर को कवर करता है। हुगली किससे पानी निकालती है, गंगा से पानी निकालती है। हुगली की खासम खास ट्रिब्यूटरी जो है दामोदर है, याद रख लेंगे। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं, ठीक है भाई। ये आप देख सकते हैं, अगर कोई बच्चा जो है बैच लेना चाहता है फॉर मेंस, ठीक है, तो you can join this batch. आज लास्ट डेट है, अगर कोई करता करना चाहता है, मतलब ऐसा कोई चीज़ को फोर्स नहीं है, दिल हो तो करिए और नहीं दिल हो तो खुद से तैयारी भी कर सकते हैं, इसमें कोई वैसे प्रेशराइज वाली बात नहीं है, ठीक है।
ठीक है, तो ये वाला कर सकते हैं। सुबह नौ से लेकर साढ़े दस बजे तक ये बैच चलता है, एक साल की वैलिडिटी है। पीडीएफ नोट्स क्वेश्चन वाले हैं, जो क्वेश्चन में टिक लगा के देता हूँ वो पीडीएफ आपको साथ साथ मिल जाएगी आफ्टर the class भी। ठीक है, पचास प्लस लाइव क्लास है, लगभग साठ के आसपास जो है हम लोग इसमें क्लासेस करने वाले हैं। पचास लिखे लेकिन साठ के आसपास करेंगे। जो भी कंटेंट रहेगा बिल्कुल मेंस ओरिएंटेड कंटेंट रहेगा, मतलब प्रीवियस ईयर से जो बढ़िया क्वेश्चन है। और इसके अंदर मैंने एक चीज़ डाली गई है कि मैंने स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन डाले गए हैं इस क्लास के अंदर। दूसरा, मैंने इस क्लास के अंदर जीएस का static plus art and culture पे बहुत ज़्यादा फोकस किया है। अगर आपको ये लगता है कि मैं कैसा पढ़ाता हूँ, आप यूट्यूब का सेशन उठाओ और उसको देखो, आप पढ़ रहे हो मेरे साथ वो देखो, तो उन चीज़ों से आप जज करो, किसी के कहने पर सुनने पर। तो आप वो भी मैं फ्री करता हूँ कि आप प्लीज़ बैच के बच्चों से पर्सनल बात करो, ठीक है। उनको जैसा लगता है आप बिल्कुल उनको बात मानो। मैं ये नहीं कहता कि नहीं सुननी चाहिए, बिल्कुल बैच के बच्चों की बात सुननी चाहिए, क्योंकि वही मुझसे पढ़े हैं और आप यूट्यूब पे पढ़ ही रहे हो, तो इन चीज़ों से अपने आप को देखो। अगर आपको लगता है लेना चाहिए तो आप ले लीजिए, ठीक है। ये सारी क्लासेस जो आपके मेंस तक चलेंगे और डेली, ठीक है, पाँचों दिन जो है आपकी क्लासेस कंटिन्यू रहेगी डेढ़ घंटा की। आज पहली क्लास हुई है और क्लास के बाद मैं हर क्लास के बाद एक टॉपिक बता दे रहा हूँ कि कल आप प्लीज़ ये टॉपिक पढ़ के आइएगा, ताकि सुबह उस टॉपिक में मजेदार तरीके से क्वेश्चन हम लोग करें, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है which of the following monsoon is responsible for the torrential rainfall over the Tamil Nadu. अब ध्यान से सुनना, सवाल क्या कह रहा है, ये कह रहा है तमिलनाडु वाले रीजन में बारिश होगी, ठीक, साउथ आंध्र प्रदेश की तरफ बारिश होगी, साउथ ईस्ट कर्नाटक और केरला की तरफ थोड़ी बहुत बारिश होगी अक्टूबर नवंबर में, यानी सर्दियों के टाइम की बारिश है। और हम ये अच्छे से जानते हैं कि नॉर्मल भारत के अंदर जो मानसून है वो दो तरीके का होता है। एक तो जो बारिशों का टाइम आता है उसी को साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं, लेकिन एक टाइम ऐसा आता है जहाँ सर्दियों में बारिश होती है, तो वो कौन सा होता है, वो होता है नॉर्थ ईस्ट मानसून। लेकिन जब पंजाब, हरियाणा, यूपी इस एरिया के अंदर सर्दी में बारिश होती है तो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस होता है। मैंने क्या पॉइंट लिखा, मैंने उसको लिखा है वेस्टर्न डिस्टर्बेंस। ये आपको पॉइंट याद रखना है, वो वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से होता है। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, क्वेश्चन है which of the following Olympic did the Indian football team finish fourth. इनमें से बताना है। अभी इस जैसा स्टैटिक सवाल अगर पेपर में आएगा तो हम कितना भी दम लगा लें, काफी सारी प्रॉब्लम हमको सहनी पड़ेगी, ठीक है। चलिए, ऐप पे तो नहीं है, ऐप पे नहीं है, आपको कल टेलीग्राम ग्रुप दे दिया जाएगा और ऐप पे भी मिलेगी। ऐप पे दो चार घंटे बाद अपलोड होती है, टेलीग्राम ग्रुप बना के दे दिया जाएगा लक्ष्य बैच के बच्चों को, आप सीधा वहाँ जाओ और ज्वाइन करो, ठीक है। चलिए, करेक्ट आंसर क्या रहेगा, फोर्थ में पूछा गया है 56, 36, 48 और 60। करेक्ट आंसर मैं क्या लगाऊँ, फटाफट सारे बच्चे आंसर लगाओ, तो करेक्ट आंसर रहेगा 1956 मेलबर्न वाली लोकेशन है। भाई ये बिल्कुल स्टैटिक वाला पार्ट है, इस तरह का क्वेश्चन अगर पढ़ा हुआ है तो करो, नहीं तो छोड़ भी सकते हैं।
अगला सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहेगा? Who among the following is popularly known as master da? बस यहाँ पे सवाल खत्म हो जाता है कि मास्टर दा किसको कहा जाता है? Who led Chittagong armory raid April 1930 in British India? 1930 में रेड करी, 32 में पकड़ गए, 33 में ऐसे फांसी दे दी गई थी, ऐसा कुछ उनका प्रोग्राम रहा था। मास्टर दा के बारे में बात करें तो सूर्या सेन सीधा याद कर लेना, बहुत प्यारा सवाल। अब एक क्वेश्चन जो है मुझे लगता है कि एग्जामिनर, अच्छा जितने बच्चे मेंस की तैयारी कर रहे हैं, जितने बच्चे मेंस की तैयारी कर रहे हैं, इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। क्वेश्चन क्या है? मणिपुर कॉन्स्पिरेसी कब हुई? मणिपुर कॉन्स्पिरेसी कब हुई? क्वेश्चन से इतना आया है, 28 में, 48 में, 42 में और 18 में। आंसर लगाओ जल्दी से। मणिपुर कॉन्स्पिरेसी कब हुई है? मणिपुरी कॉन्स्पिरेसी लिख दो, मणिपुर कॉन्स्पिरेसी लिख दो, आंसर लगाओ। कल्पना दत्त भी थी, बिल्कुल थी। आंसर लगाओ सर। जब हम कहते हैं कि हम मेंस के प्रिपेयर कर रहे हैं तो हम लोगों को लेवल थोड़ा सा पुश करना है। हम लोगों को ये मान के चलना है कि जो सबको आता है वो तो मुझे आना ही चाहिए, उसके अलावा मुझे थोड़ा सा लेवल और अप करना चाहिए, तभी मैं अच्छे से क्वेश्चन कर पाऊंगा। खूब सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, जितना हो सके उतना प्रैक्टिस करो। मैं ये नहीं कहता बैच लेने से सिलेक्शन होगा, आपकी मेहनत के ऊपर है सिलेक्शन कितना होगा। ठीक है, आंसर लगाओ जल्दी से। 28, भास्कर बहुत बढ़िया, बहुत शानदार। और बताओ, और बताओ। चलिए अगला क्वेश्चन का आंसर आने दो। आंसर लगाने में कंजूसी मत बता को, यूट्यूब पे बैठे हो, लिखने में कोई दम जा रहा है, लिखो बैठ के, लिखोगे तो क्लास में जुड़े रहोगे, चुपचाप बैठ के देखते रहोगे, थोड़ी देर बाद ठंडे पड़ जाओगे। लिखते रहो, लिखते रहो, बहुत बढ़िया। विकास मान गए सर, विकास बहुत बढ़िया। करेक्ट आंसर 1918 जो है एकदम करेक्ट रहेगा। और इससे कौन जुड़ा हुआ है तो याद कर लेना, राम प्रसाद बिस्मिल भाई साहब इससे जुड़े हुए हैं। ये एक नंबर का जबरदस्त सवाल है जो हमें एग्जाम में आ सकता है। हम इसको जनरली छोड़ के जाते हैं और हम पढ़ते भी नहीं है, लेकिन आज के बाद पढ़ना है। अगला सवाल देखते हैं। क्वेश्चन है, which of the following tribe of Nagaland celebrate the Mimtuk festival? Mimtuk का त्योहार मनाते हैं। सारे के सारे त्योहार जो हैं, सारे की सारी चीजें जो हैं हम लोगों को नागालैंड की तरफ देखी जा रही है, यानी ये जितनी भी ट्राइब्स हैं नागालैंड में है, लेकिन करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कुकीज रहेगा। अगेन क्वेश्चन ये आ सकता है ये ट्राइब्स कहाँ है? नागालैंड की ट्राइब्स है। ठीक है, अगली बार हो सकता है क्वेश्चन ट्राइब से हो ना, तो ये क्वेश्चन को देखो कैसे सवाल पूछ रहे हैं, तो यहां से हम याद रखेंगे। ठीक है, चलो अगला सवाल, ठंडा है किधर? <laughs> आओ जल्दी। सवाल है, the term dash is an aerial pass on the dribble from the left side of the field of hockey. Hockey में तुमने ना उड़ते उड़ते एक एरियल पास दिया है, ठीक है, पूछा गया है लेफ्ट साइड से दिया फील्ड के अंदर, इसको क्या कहते हैं? अब फिर से ये क्वेश्चन जनरली हमें इतना कॉमन नहीं देखने को मिलता, पर सवाल आया तो क्वेश्चन करना पड़ेगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? स्कूप रहेगा।
ठीक है, करेक्ट आंसर क्या रहेगा? स्कूप रहेगा। तो बहुत ज़्यादा कई बार डिटेलिंग से क्वेश्चन आता है तो कर पाना मुश्किल होता है, लेकिन ये सवाल बहुत ज़्यादा टफ नहीं था, लेकिन हाँ एक बार कराओ तो आदमी कर लेता है, नया नया सवाल डर लगता है। What is an azolla? Azolla क्या है? इक्वेटिक फर्न है, मॉस्किटो फर्न है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? फर्न है, इक्वेटिक। और ये क्वेश्चन रिपीट है, बस पिछली बार जब पेपर में दिया हुआ था तो इक्वेटिक फर्न लिखा हुआ था। क्या लिखा हुआ था? जैसे खाली फर्न लिखा हुआ है ना, वहाँ लिखा हुआ था इक्वेटिक फर्न। मैंने एक्चुअल में प्रीवियस ईयर पेपर में देखा, ये स्टेनो का पेपर है जो रिसेंट में हुआ था, और इक्वेटिक फर्न बहुत पुराना पेपर में दिया हुआ था, लेकिन वहाँ पे बस इतना लिखा था, इसको हटा के बस ये लिख दिया, कह रहे नया सवाल खड़ा कर दिया। ऐसा भी नहीं होता है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। When was the first international yoga day celebrated? अब क्वेश्चन देखो, पूछने का तरीका है कि इस बार योगा डे मनाया गया तो थीम क्या रखी गई, ये पूछ लिया पहला कब मनाया गया तो 16, 14, 15, 13। करेक्ट आंसर में क्या लगाऊँ? ये सवाल तुम्हारा देखा हुआ सवाल है, ऐसा भी नहीं कि जिंदगी में पहली बार देखा। और करेक्ट आंसर क्या? भाई करेक्ट आंसर 2015 याद है तो बस आज के बाद याद रखो, सही है। अगला सवाल देख लीजिए। नेक्स्ट सवाल आता है, which temple is an epicentre for the Rath Yatra in Orissa? Orissa की रथ यात्रा का एपीसेंटर है ये। तुमने इक्वेटर में पढ़ा, अर्थक्वेक में पढ़ा था ना, सेंटर से निकला है जो पृथ्वी पहले टक से टकराया हुआ एपीसेंटर हो गया। तो पहला पूछा एपीसेंटर कौन है? जगन्नाथ है, कोणार्क है, लिंगराज है, मुक्तेश्वर है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? जगन्नाथ रहेगा। अब सवाल ये आया, इनमें से कौन से टेंपल को व्हाइट पगोड़ा बोला जाता है? व्हाइट पगोड़ा इनमें से किस टेंपल को बोला जाता है? पहला सवाल तो ये बना। दूसरा सवाल ये बना, इनमें से किस टेंपल को ब्लैक पगोड़ा बोला जाता है? दो सवाल हम लोगों के सामने आंसर लगाओ, व्हाइट पगोड़ा कौन सा है और ब्लैक पगोड़ा कौन सा है? ठीक है, तो जगन्नाथपुरी का टेंपल जो है व्हाइट पगोड़ा है, कोणार्क का टेंपल जो है वो ब्लैक पगोड़ा है, याद रख लो। ठीक है, याद रखोगे, इन दोनों से भी सवाल बन सकते हैं। क्लियर है? नरसिम्हन ने कौन सा बनवाया है? कोणार्क टेंपल बनवाया है। टेंपल, मॉन्यूमेंट्स, फेस्टिवल, डांस हैं, जितने भी मेले हैं उनको याद करना है बहुत तगड़े तरीके से। चलिए सवाल है, मुक्ताम खम उत तवारिक रिटर्न बाय, इनमें से किसने लिखी है? ना तो हमने ये पढ़ा दारा शिव जो कि फेवरेट बंदा था, ट्रांसलेशन करता दबा के, ना हमने अकबर में पढ़ा इसके बारे में। तो इनमें से एक जो है वो तगड़ा राइटर सा लग रहा है, अब्दुल कादिर बदायूंनी इसने लिखा है, लेकिन इसमें ना बहुत सारे लेवल बदले गए, मतलब पार्ट्स में रखा है, जिसमें अकबर के बारे में, बाबर के बारे में, हुमायूं के बारे में अलग अलग चर्चाएँ हैं। तो अगली बार पेपर के अंदर सवाल अगर ऐसे पूछ ले कि मुंताक के, मुंताकब के बारे में, मुंताक में किसके बारे में बात की है, तो अकबर, बाबर, हुमायूं इनके बारे में बात की गई है। तो सवाल पूछने की देरी है, वो सवाल को बदल भी सकता है, तो ऐसे बदल सकता है सवाल। ठीक है जी, अगला क्वेश्चन देखा जाए। नेक्स्ट सवाल आता है, which of the following autobiography of the fourteen Dalai Lama. देखो सर एक एक करके क्वेश्चन काटना शुरू। Test of my life Yuvraj Singh है, तो एक तो मैं सबसे पहले इसको हटा दे रहा हूँ, ठीक है। Dream from my father Obama भैया है, ये हटा दिया। वर्ड्स वाला ये मैंने बहुत देखा, लेकिन ऐसा कोई एक बंदा नहीं है, मल्टीपल किताब इनसे मिल रही है, तो इसको मैं ऐसे एलिमिनेट कर रहा हूँ। करेक्ट आंसर ये होगा। ऑटोबायोग्राफी इस बार के सीजीएल में भी थी, सीपीओ में भी थी और स्टेनो में भी थी। ऑटोबायोग्राफी का सवाल मिल रहा है, ठीक है। सर मैंने कोर्स लिया हुआ है लेकिन मुझे टेलीग्राम चैनल से बैन कर दिया गया है, ऐसा क्यों सर? मैंने क्या बिगाड़ा है आपका? किसने बैन किया भाई? मैंने तो किसी को बैन ही नहीं किया। मैं स्क्रीन शेयर कर दूंगा भाई, कितने हमारे पूरे टेलीग्राम में ब्लॉक हैं। मुझे तो हर बच-, एक तो मैं हर बच्चे को सफाई अब, अब से देना बंद, हर बच्चे को एंटरटेन करना बंद, ठीक है, हर एक को तसल्ली देना बंद। मैं हर बच्चा कोई परेशान होता है मैं पर्सनल कॉल करता हूँ उस बंदे को, मैं कहता तुम क्यों दुखी हो भाई, हम हैं ना, पूरा ऐसा रहता है। अब से ठीक है, नॉर्मल रखा जाएगा, ज़्यादा मुझे लगता है हर बच्चे को एंटरटेन करना भी सही नहीं है। मैं कोशिश करता हूँ मैं हर बच्चे से ना एकदम बड़े भैया की तरह बात करूँ, लेकिन तुम लोग जो है कुछ चुनिंदा जो विद्यार्थीगण है वो बड़े भाई की तरह नहीं, वो सिर्फ एक ये नहीं होता आरोप लगा दूं, ये कर दूं, वो कर दूं। ठीक है भाई, जब मैं कहता हूँ तुम मेरे छोटे भाई बहन हो तो वैसे ही रहो ना, है ना। मुझसे कहो, मैं तुम्हारी बातें सुनता हूँ, हर चीज़ बोलता हूँ। जितने बच्चे टेलीग्राम में आप किससे बात कर, देखो अगर किसी को प्रॉब्लम होती है तो मैं कोशिश करता हूँ उससे बात करने का, आप भी इस चीज़ को समझा करो, ठीक है। आगे चलें, नेक्स्ट सवाल देखा जाए, अगला क्वेश्चन देखिएगा। नेक्स्ट है चिकमंगलूर कर्नाटक के अंदर फेमस है, कल्टीवेशन किसका? इलायची, coffee, saffron, jute. Correct answer क्या लगाऊं? फटाफट से लगाओ, ठीक है, ताबड़तोड़ आंसर आने दो, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? चिकमंगलूर कर्नाटक के अंदर फेमस है, कल्टीवेशन किसका? लीची, कॉफी, सैफरॉन और जूट। देखो जूट वाला तो मैं वेस्ट बंगाल वाला वैसे ही आधा, बांग्लादेश वाला वैसे ही आधा हटा दिया। करेक्ट आंसर कॉफी रहेगा। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? कॉफी रहेगा। याद करो, आंसर लगाओ, बढ़िया, ठीक है। अब हम ना सिर्फ यार पढ़ाई पे फोकस करेंगे, पढ़ना जरूरी है, सिलेक्शन लेना जरूरी है, ठीक है। भीड़ में भीड़ बन के नहीं रहना है, कोशिश करेंगे कि इस बार जो है भीड़ से आगे निकलकर जॉब लेकर एकदम सेटल हो जाए, ठीक है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन आ गया, which of the following layer of atmosphere is liable for the green house effect. Green house effect का मतलब क्या है सर? सीधा सीधा कहना चाह रहा है कार्बन डाइऑक्साइड। और हम लोग जानते हैं कि ये कार्बन डाइऑक्साइड का परसेंटेज जो है वो 90% से भी ज्यादा वीनस के अंदर है, और वीनस में ग्रीन हाउस इफेक्ट इतना ज्यादा है कि वो क्या बन गया, वो बन गया है ब्राइटेस्ट, वो क्या बन गया, ब्राइटेस्ट प्लेनेट बन गया है। तो हमें याद रखना है कि हमारे वायुमंडल के अंदर सबसे ज्यादा गैसेस, सर सबसे ज्यादा गैसेस ट्रोपोस्फेयर के अंदर है और यहीं पर कार्बन डाइऑक्साइड की प्रेजेंस भी है, तो करेक्ट आंसर ये होगा। दूसरा, अगर मैं यहां पर बात करता हूं वीनस में जो यहाँ के हमें क्लाउड्स नजर आते हैं, वो क्लाउड जो है सल्फर की वजह से येलोइश नजर आते हैं, ये भी हम लोग याद कर लेंगे।
ठीक है, चलो मेरे चैनल पे बैन नहीं हो मेरे भाई, मैं एक बार देख लूँगा, वैसे बैन कोई भी नहीं है। ठीक है, एक बार ये लेयर देखो जल्दी से, देखो ध्यान से देखना क्या क्या है। सबसे पहले कह रहे हैं ट्रोपोस्फेयर, ये हमारी पृथ्वी है, और जो सबसे पास वाला लेयर है ये वाला। देखो जनरली प्लेन यहाँ पे उड़ा रहे हैं, लेकिन कोशिश की जाती है कि जेट प्लेन यहाँ पर उड़ाए, क्योंकि बादल बादल है, बादल जरूरी है लेकिन बादलों से ऊपर उड़ाया जाता है। तो पहले ये, दूसरा ओजोन लेयर लिखा हुआ है, और ये किसके अंदर है, स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर है। क्वेश्चन आता है ओजोन की लेयर किसके अंदर पाई जाती है, स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर पाई जाती है। ये रहा स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर की वजह से क्या होता है, इस, इस ओजोन लेयर की वजह से स्ट्रेटोस्फेयर का तापमान बढ़ जाता है। पहले के अंदर तापमान गिरता है, दूसरे के अंदर तापमान उठता है। जब हम मीजोस्फेयर के अंदर आते हैं, इसके अंदर तापमान फिर से गिरता है। फिर हम आते हैं थर्मोस्फेयर के अंदर, आयंस की वजह से तापमान फिर बढ़ता है, बाहरी मंडल में आता है तापमान फिर गिरता है। तो बढ़ता गिरता बढ़ता गिरता इसी तरीके से चलता है, ये आप याद रखिएगा। यहाँ पर जितने भी होते हैं हमारे सिग्नल विग्नल आयन वायन रेडियो वेडियो सब आयन मंडल के अंदर होते हैं, और जितने भी हमारे ओजोन वाली स्ट्रेटो के अंदर होती है, जितनी भी हमारी गैसेज होती हैं ट्रोपोस्फेयर के अंदर होते हैं, जो हमारे पृथ्वी के सबसे पास वाला लेयर है। ठीक है, ये आप याद रखेंगे। और पूरे यूनिवर्स को हमसे जोड़ने वाला बाहरी मंडल है एक्सोस्फेयर, इसको बोला जाता है। अगला सवाल देखिएगा, which of the following religion community is primarily celebrate the festival और खोरडड। ठीक है, तो ये फेस्टिवल कौन मनाता है, अगेन ये फेस्टिवल जो है पारसी लोग मनाते हैं। सर सवाल देखो, पारसी लोगों के पीछे पड़ गए हैं, तो आपको याद रख लें करेक्ट आंसर ये रहेगा। ठीक है सर, हो जाएगा हो जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, मैं यूट्यूब पर क्लास लेता रहूँगा। मैंने भी सोचा कि अब यूट्यूब पर भी क्लास लिया जाए। ठीक है, अगला सवाल देखिएगा, which of community demand the bill of rights. Sir ये बिल ऑफ राइट्स जैसी मैं बोलता हूं ना, तो this term is related directly with fundamental rights. और ये बिल ऑफ राइट्स हमने कहां देखा हुआ है, बिल ऑफ राइट्स हमने थोड़ा थोड़ा इस पॉइंट पे रिलेटेड देखा हुआ है, यूएसए के अंदर फंडामेंटल राइट्स को बिल ऑफ राइट्स के बार बोल देते हैं। अब पूछा गया इनमें से किसने, भैया आंसर याद रख लीजिए मोतीलाल नेहरू। कब की बात है, 1928 की बात है, आपको यह भी याद रखना है। ठीक है, क्वेश्चन के अंदर क्या क्या लिखा हुआ है पहले तो यही जान लो। बिल ऑफ राइट पूछा गया, हम ईयर नहीं ध्यान देंगे, हम सीधा आंसर पे ध्यान देंगे। नहीं, आंसर से पहले हमें यह ध्यान दे देना है कि क्वेश्चन के अंदर क्या क्या चीजें पूछी गई हैं। ठीक है, इस चीज पर ज्यादा ध्यान देना है। अगला सवाल देखा जाए, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, which of the following coal का डिपॉजिट है बेसिन इन बांग्लादेश। सर पड़ोसी देश, तगड़े तरीके से याद करो। ठीक है, करेक्ट आंसर क्या रहेगा, करेक्ट आंसर रहेगा फुलवरी। याद रखो सर, अच्छे अच्छे सवाल छुपे पड़े हैं, ढूंढना है उन्हें। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, name the metal used for very green process. Generally जब मैं ग्रीन व्रीन का देखता हूं ना, मैं आयरन कॉपर जिंक इन तरह का ढूँढने लगता हूं। इसमें कॉपर नहीं है, इसमें सीधा एक मुझे ऑप्शन दिखाई दे रहा है जिंक। यार इस बार के एक पेपर में ना ब्लीचिंग पाउडर पूछा गया था, क्या हमने ब्लीचिंग पाउडर नहीं किया हुआ? बहुत बार किया हुआ है, ब्लीचिंग पाउडर पूछा गया है। केमिकल नेम केमिस्ट्री में मैंने बहुत बार बोला है, प्लीज याद करो, एलोज याद करो, और याद करो, पीरियोडिक टेबल याद करो। केमिस्ट्री में अगर इन टॉपिक पे भी कमांड है तो बहुत अच्छा परफॉर्म हम करके आएंगे। ठीक है जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखा जाए। नेक्स्ट सवाल हमारे सामने ये रहा, which of the following Harappan site is dockyard. Paper में सवाल आया था, इनमें से कौन सी साइट जो है हड़प्पा की लोकेटेड नहीं है। ठीक है, इस तरह का एक सवाल आया था इस बार पेपर के अंदर। बनवाली हरियाणा के अंदर है, मेड़गढ़ नहीं है, मोहनजोदारो माउंट ऑफ डेड है। करेक्ट आंसर डॉकयार्ड का करेक्ट आंसर। यहाँ पर हमको क्या मिलते हैं, फायर अल्टार मिलते हैं, हमें हवन कुंड ये देखने को मिलता है, आपको ये याद रखना है। सेम बात कालीबंगन से भी मिलती है, कालीबंगन में काली चूड़ियां, ये भी मुझे याद रखनी है। ठीक है, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखा जाए, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन आ गया, Vijayanagar was founded on the bank of which river? Krishna, Godavari, Tungabhadra, Narmada. बड़ा आसान सा है, तुंगभद्रा आपको याद रखना है, तुंगभद्रा, भीमा, ये सारी ट्रिब्यूटरीज भी हमने याद रखी हुई हैं। किसकी हैं भैया? ट्रिब्यूटरीज हैं कृष्णा की, और दूसरा जो इंपॉर्टेंट नदी है वो है भीमा, दोनों याद रखना, तुंगभद्रा और भीमा कृष्णा की ट्रिब्यूटरी। क्वेश्चन पूछ लेंगे। नर्मदा क्या बनाती है? सरदार सरोवर डैम के ऊपर बना हुआ है, और एस्चुरी बनाती है, एस्चुरी बनाती है, याद रख लेना। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन आ गया, in which year did the Rajya Sabha meet for the first time. ये क्वेश्चन मुझे लगता है ऐसा पूछना ही पाप है, क्योंकि ऑलमोस्ट हर बच्चा जानता है, वो 1952 आंसर लगाएंगे। लेकिन मैं ये कहता हूं कि Rajya Sabha meet for the first time, इसको डेट से पूछो। ठीक है, इसको डेट से पूछो तो ज्यादा अच्छा क्वेश्चन ये बनेगा। करेक्ट आंसर क्या लगाऊं? तो करेक्ट आंसर लगा दीजिएगा तेरह मई, तेरह मई 1952, याद रख लीजिएगा। ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, 52 एकदम करेक्ट है। आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट सवाल देखें। नेक्स्ट सवाल देखिएगा, सुप्रीम कोर्ट ने केशवानंद, केशवानंद भारती के जितने भी इंपॉर्टेंट केसेस हैं, बरबरी केस, सारे केस हैं, उसको याद कर लो। करेक्ट आंसर क्या रहेगा? 1973। ठीक है, अब मैं ना थोड़ा टॉपिक स्पेसिफाई कर रहा हूं, ठीक है, जिससे मैं यूट्यूब पे आपको छोटे छोटे टॉपिक जो करवा दूं। मैं बहुत टाइम से सोच रहा हूँ ये छोटे टॉपिक का बन नहीं पा रहा है, तो कोशिश करूंगा मैं कि कल से थोड़ा छोटे टॉपिक के ऊपर मैं 15 मिनट 10 मिनट का एक छोटा छोटा क्लास लेता रहूं। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। क्वेश्चन आ गया, in which of the following Indian state is Palkhi festival celebrated या ऑब्जर्व्ड? करेक्ट आंसर क्या रहेगा? महाराष्ट्र। ठीक है, पालकी फेस्टिवल याद रखना है, महाराष्ट्र करेक्ट आंसर रहेगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। चलिए I think आज के लिए इतने ही क्वेश्चन है, तो ठीक है, ये आप देख लीजिएगा, मैं PDF अपलोड कर दूंगा, तो आप यहाँ पे आप कर सकते हैं, अ, क्योंकि ऑफर एंड आज ही हो रहा है। और जिसका मन हो सर, कोई ऐसा नहीं कि ज़बरदस्ती है, जिसका मन हो ले ले, जिसका मन नहीं ले। ठीक है, बहुत सिंपल सी बात। आ, इसकी सारी PDF जो है आपको इस टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी। तो जो बच्चा पहली बार देख रहा है, एक तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और टेलीग्राम पे जुड़ जाए ताकि आपको सारी PDF जो है टाइमली मिलती रहे। और इसी तरीके से मैं डेली कोशिश करूँगा मैं रात को नौ बजे STATIC GK जो है हमारी क्लास वो लेता रहूँ। हाँ जी, कैसी लगी आपको क्लास ज़रूर एक बार बताएँ, या तो यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में बताएँ या अभी भी बता सकते हो। और बताने का तरीका हम लोग जानते हैं, अगर क्लास अच्छी लगती है तो हम लोग लिखते हैं मज़ा, ठीक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ मैं चालीस से पैंतालीस मिनट का सेशन रोज लूँ। हाँ, अब ये क्लास कंटिन्यू रहेगा रोज रात नौ से जितने बजे, नौ चालीस तक, दस बजे, दस साढ़े दस बजे तक। बिल्कुल बिल्कुल मैं कंटिन्यू करूंगा सर, मैं उन लोगों लिए कंटिन्यू करूंगा जो एक्चुअल में पढ़ना चाहते हैं, मैं उन लोगों को बिल्कुल कंटिन्यू करूंगा। पेड क्लास चलता रहेगा, यूट्यूब सेशन चलता रहेगा, जिसको जहां अच्छा लगे वो वहां पढ़े ना। मैं ये क्लास बंद करने वाला ना मैं वो क्लास बंद करने वाला, ठीक है। बहुत सारे बच्चों को ये लगता है कि मैं कुछ टाइम बाद क्लास बंद कर देता हूँ अगर लाइव काउंट कम होता है, ज़्यादा होता है। देखो कम होता है तो बुरा लगता है कि हाँ यार एफर्ट डाल रहे हैं बच्चा नहीं देख रहा है, लेकिन मैं इस बार कोशिश करूंगा कि कम से कम इक्कीस दिन जो है हम इस सीरीज को चलाएं, फिर देखते हैं आगे क्या होता है, ठीक है जी। सर ओबीसी सौ नंबर पर क्या हो सकता है? देखो सर पता चल जाएगा। सर थोड़ा सा स्टेटमेंट वाला करवाओ, ठीक है सर। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लाएं सर, बिल्कुल प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करवाऊंगा मैं, बस आप लोग यूं ही प्यार करते रहें, सेशन को लाइक करते रहें और लाइव आते रहें। चालीस मिनट की क्लास हम लोग लेते रहेंगे, चालीस से पैंतालीस मिनट, और कोशिश करेंगे डेली करेंगे तो धीरे धीरे हम लोग ज़बरदस्त क्वेश्चन करने लग जाएंगे, ठीक है जी। चलिए good night, bye bye, take care. और आप लोगों से मुलाकात करेंगे कल नौ बजे रात को, और जो पेड वाले बच्चे हैं उनसे मुलाकात करूंगा सुबह नौ बजे। और बेस्ट ऑफ लक, एकदम तहलका मचाने इस बार मेंस निकालना है। चलिए बाय बाय, टेक केयर।